हेलो एप्रेटार विल्कम बैक टू मैचेजल मिखमेटिक सवाल आज हम लोग क्लास 11 का ट्रिगुनमेट्री का एक सवाल है पुरूफ करना है वो मैं पुरूफ करके आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे उसको पुरूफ किया जाता है ठीक है चलिए तो हम लोग पुरूफ करत ठीक है LHS को RHS के बराबर तो हम लोग क्या करेंगे LHS को ले लेंगे ठीक है LHS को यहाँ पर उतार लेंगे LHS ठीक है LHS को हम लोग लिया है कॉस 4X प्लस कॉस 2X प्लस कॉस 3X डिवाइड भाई साइन 4X प्लस साइन 3 साइन 2X प्लस साइन 3X ठीक है अच्छा अब आम लोग क्या करेंगे है कि आप लोग एक फ्रमुला परिए साइन साइन 3 सी प्लस ड्य yaz को सी प्लस ड्य ये वाला फ़र्मुला पं भागव तो यहा प्रमुला लागे लगए कोस प्लस ड्य इस वाल एकवेसं में र हम Companies साइन सी प्लस डी ठीक है तो इसमें लोग कॉस्सी प्लस डी लगाते हैं तो हो जाता है तू कॉस्स सी माइनस डी बाइटू फिर कॉस्स प्लस डी बाइटू ठीक है डिवाइड भाई और यहां पर एक यह वाला प्लस कॉस्स ठीक्स डिवाइड भाई यह वाला साइन सी प्लस डी का फर्मुला होता है डी बाइटू प्लस साइन थ्री एक्स ठीक है यहां तक हाल में हम लोग पहुंच है अब हम लोग क्या करना पड़ेगा इसको टू कॉस यहां पर नखी इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो फो एक्स माइनस टू एक्स डिवाइड भाई टू तो एक्स बचेगा ठीक है कॉस है भी एक्स डिवाईड वाइए इहां पर देखे 4 एक्स उथ टू एक्स डिवाईड भाई दू तो फो एक्स प्लस कितना हो जाएगा तो शिक्स डि एक्स टू शिक्स डिवाईड भाई तो तो रिद्व साइन 3x फिर cos x प्लस sin 3x अब देखिए यहाँ पर हम लोगो क्या करना पढ़ेगा कि इसमें cos 3x cos 3x common ले लेंगे और इसमें से sin 3x sin 3x common ले लेंगे ठीक है तो हो जाएगा हम लोगो क्या तो cos 3x common लेने पर यहाँ पर बचेगा 2 cos x plus 1 divide by यहाँ पर sin 3x common लेंगे तो sin 3x 2 sin यहाँ पर बचेगा 2 sin x 2 cos x sin x नहीं cos x यहाँ पर बचेगा 2 cos x plus 1 बचेगा ठीक है अब यहाँ पर interesting बात यह है कि 2 cos x plus 1 और 2 cos x plus 1 यह दोनों टर्म कट जाएंगे तो यहाँ पर बच जाएगा cos 3x divide by sin 3x इसको हम लोग लिख सकते है cos 3x यह हमारा हो जाएगा rhs ठीक है हम लोग प्रूफ कर दिए यह हम लोगों को प्रूफ करना था ठीक है यहाँ पर कुछ नहीं है दो फर्मूला लगा है sin c plus d और cos c plus d के ठीक है आयोप अब लोगों जरू समझ में आया हो समझ में आया था हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें जो भी कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें चलिए हम लोग चलते हैं